यह है क्लास ट्वेल्थ Economics का सैंपल पेपर नंबर सेवन। इस चैप्टर को यानी सैंपल पेपर को हम हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं कि कहता है कि आने वाले वित्त वर्ष के लिए सरकार की अनुमानित आय और व्यय को क्या कहते हैं। इंग्लिश में एक बार पढ़ते हैं कि estimated receipts and expenditure for the of the government for coming financial year. इसे बोलते हैं सरकारी बजट या फिर गवर्नमेंट बजट, ये रहा सी। हालांकि जो बजट है वो वर्ड आपको कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मिलेगा, उसकी जगह लिखा हुआ होगा annual income statement, income and expenditure statement something, और ये आर्टिकल 112 में कॉन्स्टिट्यूशन के लिखा हुआ है, संविधान के। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि एक अर्थव्यवस्था का जो व्यापार शेष होता है वो वित्त वर्ष के लिए क्या-क्या दर्ज करता है इन सब में से? सरकार के आय या व्यय, सरकार के कोष अंतर प्रवाह, बाहर प्रवाह, वस्तुओं का आयात निर्यात, वस्तुओं का व सेवाओं का आयात निर्यात। इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ते हैं कि बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो क्या रिकॉर्ड करता है? क्या वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का रिकॉर्ड करता है? क्या वो इनफ्लो और outflow of funds of the government करता है? या फिर इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स, या फिर import and export of goods and services. तो आंसर है import and export of goods only. तो जो बैलेंस ऑफ ट्रेड होता है वो गुड्स के रिकॉर्ड को, गुड्स के आयात और निर्यात को रिकॉर्ड करता है, जबकि अगर गुड्स और सर्विसेज दोनों की बात हो प्लस यूनिलेटरल ट्रांसफ़र की बात हो यानी एक तरफा हस्तांतरण, तो वो रिकॉर्ड करता है हमारा करंट अकाउंट, जो कि होता है बैलेंस ऑफ पेमेंट का। बैलेंस ऑफ पेमेंट का बैलेंस ऑफ पेमेंट के दो अकाउंट होते हैं, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में आता है गुड्स एंड सर्विसेज का इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट, यूनिलेटरल ट्रांसफ़र यानी एक तरफा किया हुआ हस्तांतरण जिसके बदले कुछ नहीं दिया जाता। जैसे हमने भूटान को अगर डोनेशन दी या अमेरिका ने हमें डोनेशन दी तो ये एक तरफा हस्तांतरण है, ये आएगा यूनिलेटरल ट्रांसफ़र में। जबकि अगर हमने लोन लिया या दिया, या हमने किसी की संपत्ति विदेश में खरीदी या विदेश वालों ने हमारे देश में संपत्ति खरीदी, तो आएगी कैपिटल अकाउंट में। इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला वीडियो देखें। अगला क्वेश्चन है हमारा कि पहचानिए निम्न में से कौन सा बैंक सामान्यतः जनता से मांग जमाएं स्वीकार नहीं करता। इंग्लिश में एक बार पढ़ते हैं इसको कि आइडेंटिफाई करिए which of the following bank does not accept demand deposits of general public. तो bank of India, central bank of India, state bank of India या आरबीआई। तो आरबीआई नहीं करता, बाकी के सब कमर्शियल बैंक्स है, वो सब पब्लिक से डीलिंग करते हैं। जैसा कि आपको पता होगा आरबीआई जो है वो एपेक्स बैंक है जो कि पब्लिक से डील नहीं करता, वो सब सभी बैंकों को कंट्रोल करता है। जो आरबीआई है वो गवर्नमेंट का भी बैंक है, गवर्नमेंट का एडवाइज़र है, बैंकों का बैंक है, बैंकों को लोन देता है, बैंकों का last lender of last resort है, कस्टडियन है फॉरेन करेंसी का यानी संरक्षक है, एक तरह से रखवाला है फॉरेन करेंसी का हमारे देश का। और हमारे देश में ओनली अथॉरिटी है जो नोट इशू करती है, लेकिन एक रुपये का नोट, एक रुपये का नोट और बाकी कॉइन्स सभी फाइनेंस मिनिस्ट्री यानी वित्त मंत्रालय इशू करता है। आरबीआई की स्थापना 1935 में हुई थी। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास है इस वक्त। आरबीआई नोट भी इशू करता है तो उसे मिनिमम रिजर्व सिस्टम के आधारित पर करता है, जिसमें उसके पास 200 करोड़ का गोल्ड होना चाहिए।
200 करोड़ का गोल्ड होना चाहिए जिसमें 115 करोड़ का 200 करोड़ का रिजर्व होना चाहिए जिसमें 115 करोड़ का गोल्ड, बाकी 85 करोड़ का अदर फॉरेन रिजर्व होना चाहिए, तब जाके वो नोट इशू कर सकता है। अगला सवाल देखते हैं कि पहचानिए कि निम्न से कौन सा भुगतान शेष के चालू खाते में शामिल नहीं होगा, बाकी होंगे जो नहीं होगा। तो पहले देख लेते हैं कौन सा होगा। भारत में मशीन का आयात, केपी सेवाओं से विदेशी विनिमय का अंतर्प्रवाह, किया मोटर्स द्वारा विदेश में निवेश या भारतीय द्वारा विदेशों के का अंतरण। अब देखो इंग्लिश में पढ़ लेते हैं एक बार। आइडेंटिफाई करिए कि which of the following is not included in the current account of BOP, यानी अब कौन सा इंक्लूड किया जाएगा करंट अकाउंट में, उसे उन्हें देख लेते हैं, जो नहीं होगा वो हम पता लग जाएगा। अगर हमने मशीन का इंपोर्ट किया तो करंट अकाउंट में गुड्स एंड सर्विसेज का इंपोर्ट और एक्सपोर्ट शामिल किया जाता है और एक तरफा हस्तांतरण, एक तरफा हस्तांतरण यानी यूनिलेटरल ट्रांसफर, यूनिलेटरल ट्रांसफर यानी जिसके बदले कुछ नहीं दिया गया, जैसे डोनेशन, गिफ्ट वगैरह। तो अगर हमने मशीन का इंपोर्ट किया तो करंट अकाउंट में जाएगा। अगर हमने inflow of foreign currency from KPO service, अगर हमने सर्विसेज प्रोवाइड करी उससे हमें इनकम प्राप्त हुई, करंट अकाउंट में जाएगा सर्विसेज वाले में। इन्वेस्टमेंट किया मोटर्स ने डन किया, इंडिया में किया, और इसको एक में रोक देते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं कि रेमिटेंस इंडियंस, जो बाहर इंडियंस रह रहे हैं उन्होंने हमारे देश में रेमिटेंस भेजा, यानी अपनी जो है कमाई करके अपने घर वालों रिश्तेदारों को भेजी, तो ये सब करंट अकाउंट में आएगा। ये जो, जो किया मोटर है ना, इसने जो एफडीआई की है हमारे देश में या इन्वेस्टमेंट किया है, ये कैपिटल अकाउंट में आएगा, ठीक है। एफडीआई अगर कोई हमारे देश में करता है तो ये आता है क्रेडिट साइड में कैपिटल अकाउंट में, और अगर हम किसी देश दूसरे देश में एफडीआई करते हैं या हमारा कोई नागरिक करता है तो वो आता है डेबिट साइड में कैपिटल अकाउंट के। अगला क्वेश्चन है कि वस्तु व सेवा जो कर है, जीएसटी एक्ट है 2016 में जिसका लॉन्च किया था, मतलब जो एक्ट बना था 2018 में लागू हुआ नहीं, ये 1 जुलाई 2017 में लागू हुआ था। दूसरा वस्तु और सेवा कर यानी GST goods and service tax को तीन उपभागों में बांटा गया है, जैसे आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी। तो पहला जो कथन है वो गलत है, लेकिन दूसरी स्टेटमेंट जो है वो सही है कि इसके तीन पार्ट्स हैं, इन ये इंटीग्रेटेड और सेंट्रल और स्टेट। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कुमारी गंजन जो है, अच्छा जो हिंदी वाले हैं ना वो इस Sample Paper को पॉज करके भी आराम से क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, क्योंकि अदरवाइज़ ये वीडियो बहुत लंबी बन जाती है। कुमारी गंजन जो है अपने साथियों को समझा रही है कि वाणिज्य बैंक जो है वो असीमित मात्रा में साख मुद्रा का सचन नहीं कर सकते, क्योंकि उनको जमाओं का एक भाग अपने बैंक केंद्र बैंक केंद्रीय बैंक के पास और अपने पास रखना पड़ता है। इनमें से कौन सा विकल्प चुनिए, सही विकल्प चुनिए जिसके द्वारा समझाई गई अवधारणा को ये इंगित करता है। इंग्लिश में भी देख लो एक बार कि Miss Gunjan is explaining to her friends that commercial banks can not create it unlimited bank money. Bank money मतलब credit creation, as they have to keep certain amount as reserves with them and with RBI. From the following choose the correct alternative which specifies towards the concept explain by her. वो हिंदी में जो मैंने बता दिया कि क्योंकि जितने भी कमर्शियल बैंक्स हैं वो क्रेडिट क्रिएट करते हैं, वो अनलिमिटेड मात्रा में नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें कुछ अमाउंट कमर आरबीआई के पास रखवाना पड़ता है कि वो कौन सा अमाउंट है। तो मैंने पहले बताया वो होता है CRR, cash reserve ratio. Cash reserve ratio एक मिनिमम अमाउंट है या परसेंटेज ऑफ टोटल डिपॉजिट है जो हर कमर्शियल बैंक को आरबीआई के पास रखवाना पड़ता है। जैसे मान लो टेन परसेंट, मान लो सौ रुपये बैंकों के पास आए तो दस रुपये आरबीआई के पास रखने पड़ेंगे। ऐसा इसलिए करना पड़ता है क्योंकि अगर जो कमर्शियल बैंक से अगर वो सभी पैसा लोन पर चढ़ा देंगे तो उनके पास कोई बैकअप नहीं बचेगा, उनके पास कोई पैसा नहीं होगा जो जो उनके पास एक बैकअप के तौर पर होना चाहिए। अदरवाइज जो बैंकिंग सिस्टम होता है ना वो कोलैप्स कर सकते हैं। इसलिए कुछ पैसा उन्हें आरबीआई के पास रखवाना पड़ता है और कुछ पैसा अपने पास लिक्विड फॉर्म में रखना पड़ता है, जिसे बोलते हैं हम एसएलआर, इंग्लिश में बोलते हैं, मतलब फुल फॉर्म है इसकी स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, हिंदी में बोलते हैं वैधानिक तरलता अनुपात। और मैंने अदर वीडियोज़ में भी बता रखा है एसएलआर वगैरह के बारे में और मनी एंड बैंकिंग वाली में वीडियो में भी कि अगर इन्फ्लेशन हो जाए तो क्या करेंगे, डिप्रेशन डिफ्लेशन या डिप्रेशन हो जाए तो क्या करेंगे, यानी मंदी में और तेज़ी में क्या करेंगे। अगला क्वेश्चन देखो कि एक शिक्षक है कक्षा में अपने शिक्षार्थियों बच्चों को व्याख्या करता है कि केंद्रीय बैंक की विदेशी विनिमय दर के निर्धारण में कोई भूमिका नहीं होती, क्योंकि इसका निर्धारण विदेशी विनिमय बाजार में विदेशी मुद्रा की पूर्ति और विदेशी मुद्रा की मांग के द्वारा किया जाता है। यह कथन शिक्षा द्वारा दिया गया है। इसमें बताया गया विदेशी विनिमय दर को पहचानिए। स्थिर विनिमय दर, त्वरणशील विनिमय दर, प्रतिबंधित विनिमय दर, प्रतिबंधित स्थिर विनिमय दर। इंग्लिश में पढ़ लेते हैं इस क्वेश्चन को कि एक teacher in the class is explaining to her students that RBI is having no role in determination of foreign exchange rate as the same is determined by the foreign exchange market by forces of demand and supply of foreign currency. The above mentioned statement was given by a teacher. Identify the type of foreign exchange rate system. क्या वो फिक्स एक्सचेंज रेट है, क्या वो फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम है, क्या वो मैनेज्ड है, क्या वो मैनेज्ड फिक्स्ड है। तो आंसर है कि फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट, मतलब ऐसा एक्सचेंज रेट जिसमें एक्सचेंज रेट जो डिटरमिन हो रहा है वो डिमांड ऑफ फॉरेन करेंसी और सप्लाई ऑफ फॉरेन करेंसी के द्वारा निर्धारित हो रहा है, जहाँ पे एक दूसरे को मिलते हैं वो उसे बोलते हैं exchange rate. Exchange rate establish हो गया मान लो सेवेंटी रुपीज़ पर डॉलर, ऐसे एक्सचेंज रेट इस्टेब्लिश होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए, निम्न दिए गए विकल्पों से सही विकल्प चुनिए। जैसे राजस्व व्यय सरकार के प्रतिबद्ध व्यय होते हैं, ये व्यय सरकार के लिए किसी संपत्ति का निर्माण नहीं करते। एक बार इंग्लिश में भी पढ़ लेते हैं हम कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स जो होते हैं are committed expenditure of the government and these expenditure do not create any assets of the government. तो दोनों स्टेटमेंट हमारी ठीक हैं। क्यों ठीक हैं? देखो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन सा एक्सपेंडिचर होता है, जैसे कि बजट वाले चैप्टर में बता रखा है कि हमारे दो तरह के एक्सपेंडिचर होते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर वो होते हैं जिससे या तो सरकार की एसेट्स बढ़ जाएं, क्रिएट हो जाएं, या लाइबिलिटी कम हो जाए, यानी ऐसा खर्चा जिससे सरकार की या तो कोई एसेट्स बन जाए। जैसे मान लो सरकार ने हॉस्पिटल बना दिया, या मान लो सरकार ने कोई कंपनी इस्टेब्लिश कर दी, या किसी कंपनी के शेयर खरीद लिए, यानी एसेट्स बढ़ गई सरकार की, या सरकार ने अपना कर्जा चुका दिया, लाइबिलिटीज़ कम कर ली पुराने कर्जा चुका के, तो इसे बोलेंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर यानी पूंजीगत व्यय। या फिर अगर सरकार जो है सैलरी दे रही है, पेंशन दे रही है, सब्सिडीज़ दे रही है, अर्थक्वेक विक्टिम्स को मुआवजा दे रही है या वो दे रही है, राहत दे रही है, रिलीफ फंड, तो सब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, राजस्व प्राप्तियाँ, वो राजस्व है, क्योंकि इससे ना तो सरकार की एसेट्स में ना ही लाइबिलिटीज़ में कोई फ़र्क पड़ रहा। जब सरकार की एसेट्स और लाइबिलिटीज़ में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता तो उसे बोलते हैं राजस्व व्यय, यानी यानी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब जो सेकंड स्टेटमेंट देखो, सरकार की एसेट्स और लाइबिलिटीज़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ट्रू। पहली स्टेटमेंट बोल रही है कि ये प्रतिबद्ध व्यय है यानी कमिटेड। तो देखो जो सैलरीज होती है, पेंशन होती है और जितने भी ये सब्सिडीज़ हो गई, ये सब ये सब ना वो होते हैं कमिटेड एक्सपेंडिचर होते हैं सरकार के, तो ट्रू। अगला सवाल है हमारा कि पूंजीगत जो भुगतान शेष का पूंजी खाता होता है में मूल रूप से क्या क्या शामिल होता है? विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, विदेशों से अनुदान या ऋण व उधार, या विदेशों को पूंजीगत वस्तुओं को बेचना। इंग्लिश में एक बार पढ़ लेते हैं कि under the capital account of BOP two main categories of items are FDI, grants, loan and borrowing, selling of capital items to rest of world. तो देखो मैंने पहले ही बताया कि बैलेंस ऑफ पेमेंट के दो अकाउंट होते हैं, बीओपी के दो अकाउंट होते हैं, एक करंट अकाउंट और एक कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में आता है गुड्स का इंपोर्ट एक्सपोर्ट, सर्विसेज का एक्सपोर्ट इंपोर्ट और यूनिलेटरल ट्रांसफ़र, यानी एक तरफा हस्तांतरण जिसके बदले कुछ नहीं मिला, जैसे डोनेशन ली या दी। कैपिटल अकाउंट में वो ट्रांजेक्शन आएंगे जिनसे सरकार की या तो या नागरिकों की एसेट्स या लाइबिलिटीज़ में फ़र्क आए, चेंज आए। और इसी को बोलते हैं, इसी को दूसरे रूप में एफडीआई और एफआईआई बोल लो। एफडीआई का मतलब जब कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट करे जिसमें उसे मालिकाना नियंत्रण प्राप्त हो जाए, जैसे होंडा यहाँ पर बिजनेस कर रही है या फिर कोई बाहर की कंपनी यहाँ पर अपना प्लांट लगा के माल बेच रही है। और एफआईआई का मतलब बाहर का कोई इन्वेस्टर है, केवल शेयर्स में खरीद फरोख्त कर रहा है, ठीक है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट इसकी फुल फॉर्म है। अब बात आती है कि इनमें से कौन सा कैपिटल अकाउंट में जाएगा। तो अगर ग्रांट्स मिली है तो ये करंट अकाउंट का आइटम है। अगर हमने कैपिटल आइटम यानी कोई मशीन बेची है रेस्ट ऑफ वर्ल्ड को, एक्सपोर्ट करी है, तो ये भी करंट अकाउंट में जाएगा क्योंकि हमने गुड्स बेची है। बात आती है लोन्स एंड बोरोइंग, अगर हमने लोन बोरोइंग किया है तो ये तो हमारी लाइबिलिटी बढ़ गई इससे, यानी ये कैपिटल अकाउंट में जाएगा। और एफडीआई मैंने बताया था क्रेडिट साइड में आएगा कैपिटल अकाउंट के, क्योंकि इस बाहर वाले ने हमारे यहाँ एफडीआई किया, यानी हमारा कोई प्लांट व्लांट खरीद लिया, हमारे यहाँ मशीन वो लगा रहा है, अपनी पूरा प्लांट लगा रहा है, तो हमारे यहाँ के एसेट्स कम हो गई ना, हमारी संपत्ति खरीदी ना उसने, तभी तो एफडीआई किया है। या उसने हमारी कंपनी खरीद ली कोई यहाँ से, शेयर्स खरीद लिए इक्यावन परसेंट और मालिक बन गया, तो भी उसे एफडीआई माना जाएगा, है ना। तो वो यहाँ पर आकर उसने हमारी एसेट्स कम कर दी, तो एफडीआई और लोन एंड बोरोइंग्स ये आएगा कैपिटल अकाउंट में।
अगला क्वेश्चन देखो, सर्वोच्च वित्तीय संस्था जो मुद्रा पूर्ति एवं ब्याज दर को नियंत्रित करता है, तो इंग्लिश में apex financial institution that regulates money supply and rate of interest. तो कौन सा ऐसा बैंक है इनमें से? अरे सबको पता है आरबीआई है, जो मनी सप्लाई को रेगुलेट करता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट को भी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हिंदी में पहले कि दसवीं पंच दूसरी पंचवर्षीय योजना को किसके नाम से भी जाना जाता है? तो वो महालनोबिस है, यानी second five year plan is also known as Mahalanobis model, क्योंकि पहला जो मॉडल था वो हैरड डोमर बेस्ड था, हैरड डोमर ग्रोथ मॉडल पर बेस्ड था, और दूसरा जो फाइव ईयर प्लान था वो बेस्ड था महालनोबिस। और आपको फाइव ईयर प्लान पता होना चाहिए। पहला फाइव ईयर प्लान स्टार्ट हुआ उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, nineteen fifty one to fifty six, दूसरा fifty six to sixty one, तीसरा sixty one to sixty six. उसके बाद तीन साल तक कोई प्लान नहीं बना क्योंकि युद्ध वगैरह की वजह से। उसके बाद बना सिक्सटी नाइन में, सिक्सटी नाइन से सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर से सेवेंटी नाइन, पाँच फाइव ईयर प्लान हो गए, एक दो तीन चार पाँच। उसके बाद छठा फाइव ईयर प्लान बना एट्टी, क्योंकि ये प्लान हॉलीडे आ गया एक, सेवेंटी नाइन से एट्टी कोई प्लान नहीं बना गवर्नमेंट की इंस्टेबिलिटी की वजह से। फिर बना नाइनटीन, नाइनटीन एट्टी से एटी फाइव, सिक्स प्लान, फिर एटी फाइव से नाइन्टी सेवन प्लान, सात प्लान हो गए। इसके बाद हमारे इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया और दो साल तक कोई प्लान नहीं बना नाइन्टी, नाइन्टी वन, नाइन्टी टू तक। फिर हमें प्लान फिर से स्टार्ट हुआ हमारे आठवां प्लान हुआ नाइन्टी टू से ninety seven, P V Narasimha Rao थे प्रधानमंत्री और फाइनेंस मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह। उसके बाद नाइन्टी सेवन से नाइन्टी, नाइन्टी सेवन से टू थाउजेंड टू, फिर टू थाउजेंड टू से टू थाउजेंड सेवन, ये कौन सा है? ये है eight nine ten, tenth plan चलाइए। और इलेवेंथ प्लान कब आया? दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह, और आखिरी दो हज़ार बारह से यानी ट्वेल्थ फाइव प्लान दो हज़ार से बारह से दो हज़ार सत्रह। और इसी बीच हमारा प्लानिंग कमीशन जो कि 1950 में इस्टेब्लिश हुआ था वो ख़त्म हो गया और 2015 में इसका नाम बदल के कर दिया नीति आयोग, यानी national institution for transforming India, जिसके चेयरमैन कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर, और जिसके वो कौन है? सीईओ अमिताभ कांत। और बाकी की डिटेल्स नीति आयोग के बारे में आप खुद देख लेना और कमेंट में भी लिख देना। अगला सवाल देखते हैं कि विदेशी व्यापार की दिशा का संदर्भ से है। इंग्लिश में देखते हैं एक बार कि direct direction of foreign trade refers to. Direction का मतलब क्या है फॉरेन ट्रेड के? What we are exporting, हम क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, what we are importing, हम क्या इंपोर्ट कर रहे हैं, with whom we are trading, किन के साथ हम ट्रेड कर रहे हैं, what we are exporting and importing. तो देखो, एक तो होता है volume of trade. Volume of trade का मतलब होता है कि हम कितना जो है हमारा ट्रेड है, दूसरा होता है कि हमारा कंपोजिशन ऑफ़ ट्रेड कंपोजिशन का मतलब है कि हम क्या बेच रहे हैं, क्या ख़रीद रहे हैं, क्या इंपोर्ट कर रहे हैं और क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तीसरा होता है डायरेक्शन डायरेक्शन का मतलब है हमारा ट्रेड किसके साथ हो रहा है? मतलब अमेरिका के साथ ज़्यादा हो रहा है, चाइना के साथ ज़्यादा हो रहा है, सऊदी अरब के साथ ज़्यादा हो रहा है, गल्फ कंट्रीज़ किसके साथ? तो क्वेश्चन था कि किस डायरेक्शन ऑफ़ ट्रेड का मतलब क्या होता है? तो आंसर है कि with whom we are trading C answer. अगला क्वेश्चन कि ये क्या है, इनमें से क्या है, खाद्य फ़सलों से नकदी फ़सलों की ओर परिवर्तन होता है? तो कृषि व्यवसायीकरण, हरित क्रांति, व्यापार अधिशेष या उपरोक्त में कोई नहीं, इंग्लिश में पढ़ते हैं एक बार कि क्या प्रोसेस होता है जिसे बोलते हैं process of shifting from food crops to cash crops, trade surplus, commercialisation of agriculture, green revolution, what. तो क्या होगा इनमें से आंसर? तो आंसर होगा कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, जिसमें हम सबसिस्टेंस फार्मिंग से कहाँ पहुँच जाते हैं, कमर्शियल फार्मिंग। सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब होता है जब हम जीने के लिए खेती करते हैं, यानी चावल गेहूँ उगाए और खा लिए। लेकिन जब हम कमर्शियल फार्मिंग करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम फूड क्रॉप्स की जगह कैश क्रॉप्स जैसे जूट, कॉटन, अब इन्हें खा थोड़ी सकते हैं, इन्हें पहले बेचेंगे, कैश में बदलेंगे, फिर उन कैश से अपना खाना का सामान खरीदेंगे और पेट भरेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निर्धनता रेखा से ऊपर के व्यक्तियों को गैर निर्धन कहा जाता है, बिल्कुल ठीक, ट्रू। निर्धनता रेखा मौद्रिक संदर्भ में चौबीस सौ और इक्कीस सौ कैलोरी है। तो देखो मौद्रिक टर्म में नहीं है, पहले इंग्लिश में पढ़ लेते हैं इंग्लिश वालों के लिए। The person above the poverty line also known as non poor, बिल्कुल ठीक। पॉवर्टी लाइन मॉनेटरी टर्म्स चौबीस सौ कैलोरी इक्कीस सौ, ये मॉनेटरी टर्म में नहीं है, ये कंजम्पशन टर्म में है। पॉवर्टी को हम दो टर्म्स में देखते हैं, मतलब उसको समझते हैं, एक तो कंजम्पशन, एक एक्सपेंडिचर। अब कंजम्पशन में तो गाँव के लिए चौबीस सौ कैलोरी रखी गई और शहर के लिए इक्कीस सौ कैलोरी रखी गई, लेकिन एक्सपेंडिचर के तौर पे गाँव और रूरल एरिया और अर्बन एरिया के लिए निकाली थी, जिसमें तेंदुलकर कमेटी की जो आई थी उसमें आठ सौ सोलह और एक हज़ार, यानी गरीब अगर रूरल एरिया में कोई आठ सौ सोलह रुपये पर मंथ कमा रहा है तो गरीब नहीं है, और शहर में अगर आठ सौ एक हज़ार रुपये पर मंथ कमा रहा है तो गरीब नहीं है। तो ये 2011 के आंकड़े दिए गए थे, जिसमें पॉवर्टी जो परसेंटेज दी गई थी 21.9% गरीबी रेखा थी अपने देश में, मतलब गरीब लोग थे। इसी को हेड काउंट रेशियो भी बोलते हैं। और अपने देश में पॉवर्टी निकालने के तीन है, हेड काउंट रेशियो है, पॉवर्टी गैप इंडेक्स है और सेन इंडेक्स है। तो इसका आंसर तो पता लग गया, ये ट्रू है, ये फॉल्स है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लो कि भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का एक का आकर्षक गत, गति गंतव्य है, यानी डेस्टिनेशन है। और C I B R C I B R की रिपोर्ट के अनुसार सकल घरेलू उत्पाद के आधार पर 2030 तक भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। इंग्लिश में पढ़ते हैं कि India is a favourite destination for F D I. According to the C B E R report, India will be the third largest. तो आंसर दोनों सही हैं कि एफ डी आई के लिए बहुत अच्छा डेस्टिनेशन है इंडिया, और इसकी रिपोर्ट के अनुसार इंडिया जो है थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी होगी।
अगला क्वेश्चन पहले हिंदी में पढ़ते हैं कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा पूर्ति का प्रभावित करने के लिए खुले बाजार की क्रियाओं का उपयोग किया जाता है, बिल्कुल ठीक। अर्थव्यवस्था में साख के प्रवाह के बढ़ाने के लिए केंद्रीय बैंक सरकारी प्रतिभूतियों को बेचता है। तो देखो ये क्या है, जैसे मनी एंड बैंकिंग वाली वीडियो में मैंने कई बार बताया है, पिछली वीडियो सैम्पल पेपर्स में भी। तो जो आरबीआई है वो देश में मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है, मनी सप्लाई को बढ़ाता भी है घटाता भी है। कई टूल्स हैं, तो कुछ क्वांटिटेटिव हैं कुछ क्वालिटेटिव हैं। क्वांटिटेटिव का मतलब मात्रात्मक और क्वालिटेटिव का मतलब गुणात्मक उपाय। क्वांटिटेटिव में आता है repo rate, reverse repo rate, bank rate, C R R, S L R. अब ये तो सब कुछ परसेंटेज के माप। एक होता है इसी में ओपन मार्केट ऑपरेशन, यहाँ पर जो है क्वालिटेटिव भी हैं कुछ, margin requirement, credit rationing, moral suasion, direct impact या डायरेक्ट कार्रवाई एक्शन। इसमें जो ओपन मार्केट ऑपरेशन है इसको पकड़ते हैं। ओपन मार्केट ऑपरेशन का मतलब है कि आरबीआई खुले बाजार में यानी ओपन मार्केट में गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ को खरीदता और बेचता है। क्या करता है? बाय करता है और सेल करता है। अब इसी में डिफरेंस है कि अगर इकोनॉमी में उसे मनी सप्लाई बढ़ानी है, मनी सप्लाई घटानी है ना, तो क्या करेगा, इन बॉन्ड्स को ले जाएगा और पब्लिक को भेज देगा। क्या करेगा, पब्लिक को इनको बॉन्ड्स को बोलेगा। अब मैं एग्जांपल के लिए समझा रहा हूँ कि मान लो सौ रुपये का बॉन्ड है और कुछ उस पर इंटरेस्ट वगैरह मिलना है, तो जाके बोलेगा पब्लिक को कि भाई ये ना सौ रुपये वाला नब्बे में ले लो। तो पब्लिक क्या करेगी, पैसा लगा देगी और ये कागज़ ले जाएगी, बॉन्ड्स गवर्नमेंट का बॉन्ड ले आएगी। यानी पब्लिक के पास पैसा क्या हो गया, कम हो गया, यानी इकोनॉमी में मनी सप्लाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और अगर आरबीआई को मनी सप्लाई बढ़ानी है तो क्या करेगा, लोगों के पास जाएगा और वापस से ये बॉन्ड्स को खरीदेगा, बाय करेगा। तो समझ आ गई बात। यानी वो इसमें लिखा हुआ है कि अर्थव्यवस्था में साख के प्रवाह को बढ़ाने के लिए केंद्रीय बैंक क्या करेगा, सर बेचेगा, बेचेगा नहीं बाय करेगा। अगर मनी सप्लाई बढ़ानी है तो बाय करेगा और सेल करेगा कब, जब मनी सप्लाई को घटाना है। तो ये साख के प्रवाह को बढ़ाने के लिए बाय करना चाहिए उसको। तो सेकेंड स्टेटमेंट फॉल्स है हमारी और फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। ओपन मार्केट ऑपरेशन में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को खरीदा हुआ बेचा जाता है। पॉज करके इंग्लिश वाले भी पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा व्यापार संतुलन में शामिल होता है? तो जहाज रानी, वस्तु का आयात, बीमा, एक तरफा हस्तांतरण। इंग्लिश में देखते हैं कि which of the following is included in balance of trade. मैंने पहले भी बताया कि बैलेंस ऑफ पेमेंट के दो अकाउंट है, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में दो तीन आते हैं, गुड्स, सर्विसेज और यूनिलेटरल ट्रांसफ़र। तो ये जो गुड्स है, अगर हम केवल गुड्स की बात करें तो गुड्स का आयात और निर्यात जो शामिल होता है वो होता है बैलेंस ऑफ ट्रेड में। इसे हिंदी में बोलते हैं व्यापार शेष। व्यापार शेष में एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स and import of goods को शामिल किया जाता है। अब ये जो एक्सपोर्ट है, मान लो ये सौ है, इम्पोर्ट है मान लो अस्सी है गुड्स का, तो बीस आ गया, सौ में से अस्सी गए बीस, ये होता है हमारा सरप्लस का बैलेंस ऑफ ट्रेड। और अगर मान लो एक सौ बीस हमारा, और अगर मान लो हमारा सौ एक्सपोर्ट है और एक सौ बीस हमारा इम्पोर्ट है, तो माइनस का बीस आ गया, तो ये होगा डेफिसिट बैलेंस ऑफ ट्रेड, ठीक है। तो यानी घाटे का व्यापार शेष होगा जब जब इम्पोर्ट ज़्यादा होंगे, और जब एक्सपोर्ट ज़्यादा होंगे तो फ़ायदे का यानी अधिशेष का हो जाएगा। तो फिलहाल ये देखते हैं कि बैलेंस ऑफ ट्रेड में क्या क्या शामिल होगा। तो गुड्स शामिल होंगे, तो इंपोर्ट ऑफ गुड्स होंगे, शिपिंग ये तो सर्विस है, इंश्योरेंस ये तो सर्विस है, यूनिलेटरल ट्रांसफ़र ये तो एक तरफा हस्तांतरण है, तो आंसर है इंपोर्ट ऑफ गुड्स ओनली। अगला क्वेश्चन देखो कि इनमें को निर्धनता उन्मूलन के थ्री आयामी उपाय में शामिल नहीं किया जाता। एक तो रोजगार सृजन योजना है, सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि, न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति और जनसंख्या नियंत्रण। तो बीस का आंसर है ए, ए गलत है इसमें। क्यों गलत है, इंग्लिश में देखते हैं एक बार कि इनमें से क्या है जिसे पॉवर्टी की जो थ्री डी अप्रोच है, देखो पॉवर्टी ख़त्म करने के साथ थ्री डी अप्रोच अपनाती है। थ्री डी मतलब फर्स्ट एक तो पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम चलाती है सरकार, दूसरा ग्रोथ ओरिएंटेड अप्रोच चलाती है कि बोलती है कि ग्रोथ कर लो तो उससे ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा, यानी ग्रोथ से निचले तबके के लोगों तक भी फ़ायदा पहुँचेगा। तीसरा मिनिमम नीड्स पहुँचा पहुँचाने की कोशिश करती है लोगों तक, उनकी न्यूनतम आवश्यकताओं को जो है मिड डे मील के थ्रू और फूड फॉर वर्क प्रोग्राम के थ्रू या राशन जो राशन के through PDS public distribution system के थ्रू यानी राशन की दुकानों के थ्रू। अब ये इन तीनों, बाकी तो तीन सही हैं, rise in GDP, employment generation programmes, fulfilling basic needs, population control गलत है तो वो आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं हिंदी में कि एक काल्पनिक अर्थव्यवस्था में कुमारी संजना केवल एकमात्र मानव है तथा वहाँ कोई दूसरा क्रेता विक्रेता नहीं है, मुद्रा की आवश्यकता कितनी होगी। इंग्लिश में पढ़ते हैं कि in a hypothetical economy Miss Sanjana is only human and there is no other buyers and seller, the need for money will be. अब देखो कोई भी अगर नहीं है तो मनी की तो नीड ही नहीं है, क्योंकि मनी की ज़रूरत पड़ती है एक्सचेंज के लिए, तो ज़ीरो आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न से किस वर्ष में वह विभाजक वर्ष माना जाता है? उन्नीस सौ इक्कीस, नाइनटीन ट्वेंटी वन, क्योंकि उससे पहले पॉपुलेशन हमेशा कभी बढ़ रही थी कभी घट रही थी, लेकिन उन्नीस सौ के बाद पॉपुलेशन केवल बढ़ रही है जितनी भी जनगणना सेंसस हुए हैं। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि भूमि सुधार मुख्य कृषि सुधारों में से एक है। बिल्कुल ठीक है, भूमि सुधारों ने मध्यस्थों का अनुमूलन किया। इंग्लिश में भी पढ़ लेते हैं एक बार इसे कि land reforms are part of major in agriculture reforms. तो जैसे हमें पता है कि एग्रीकल्चर में तीन तरह के रिफॉर्म्स किए गए थे, लैंड रिफॉर्म्स, टेक्निकल रिफॉर्म्स और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स। ओ सॉरी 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 तीसरे था जनरल रिफॉर्म्स। तो ये लैंड रिफॉर्म्स को ही इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स भी बोलते हैं, संस्थागत सुधार, और ये टेक्निकल रिफॉर्म्स को ही ग्रीन रिवोल्यूशन भी बोलते हैं, जिसमें एच वाई सीड्स और इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड और केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ किया गया था। लैंड रिफॉर्म्स में जो मध्यस्थ थे यानी इंटरमीडिएट्स थे उनका ख़त्म किया, खात्मा किया। लैंड सीलिंग लगाई यानी एक भूमि की उच्चतम सीमा निर्धारित कर दी, उससे ज़्यादा सीमा कोई भूमि नहीं रख सकता। लैंड कंसोलिडेशन की यानी चकबंदी की, यानी जो बिखरे हुए खेत थे किसानों के उनको एक खेत दे दिया बड़ा मिला के, ठीक। और ज़मींदारी सिस्टम ख़त्म किया, रेंट का रेगुलेशन कर दिया, वन बाई थर्ड यानी तैंतीस परसेंट से ज़्यादा कोई लगान नहीं ले सकता यानी रेंट नहीं ले सकता अगर किसी को ज़मीन जोतने के लिए भी देगा तो। तो हमारे दोनों कथन सत्य हैं कि लैंड रिफॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स के, और लैंड रिफॉर्म्स ने मध्यस्थों को ख़त्म किया है ना, इंटरमीडिएट्स को। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भूमि स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय औद्योगिक क्षेत्र की विशेषता ये नहीं थी, तो पिछड़ी तकनीक तो थी, सरकार के द्वारा उस निवेश ये नहीं था, समाज समाज सार्वजनिक क्षेत्र ये था, कपास उद्योग पर भारतीयों की आधिपत्य, तो ये भी था। एक बार इंग्लिश में पढ़ लेते हैं इसे। On the eve of the industrial sector was not characterized by outdated technology, ये तो थी, हाई इन्वेस्टमेंट बाय गवर्नमेंट ये नहीं थी, लिमिटेड पब्लिक सेक्टर ये था, cotton industry was dominated by Indians, तो ये सब था। At the time of independence government का हाई इन्वेस्टमेंट नहीं था, तो ये आंसर हुआ। क्वेश्चन देखते हैं, दूसरा सेक्शन चालू हो गया है। अच्छा, जो भी स्ट्रेटजी फॉलो करोगे ना, आपको साठ में से भी पचास क्वेश्चन करने हैं, तो साठ के साठ मत अटेम्प्ट कर देना। पहले सेक्शन में चौबीस क्वेश्चन है तो चौबीस में से चार आपको छोड़ने हैं, बीस ही करने हैं, तो उसी हिसाब से अपना क्वेश्चंस को देखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि शेष विश्व से कार के आयात को चालू खाते के में के नाम चालू खाते में डेबिट भाग में दर्ज किया जाता है इम्पोर्ट को, और ये अर्थव्यवस्था की संपत्ति को शेष विश्व में बढ़ाता है। अब इसके इंग्लिश में पढ़ लेते हैं कि import of a car from rest of world is recorded in current account on debit side, it increases asset of the economy. देखो भाई, एसेट्स और लाइबिलिटीज़ की तो बात ही नहीं आती जब करंट अकाउंट या इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात आती है। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की बात आती है तो ये तो फॉल्स हो गई सेकंड स्टेटमेंट। और फर्स्ट स्टेटमेंट कह रही है कि जो ये है, हमने अगर इंपोर्ट किए कार तो ये डेबिट साइड में आएगा, नहीं। देखो पैसा अगर आया है तो क्रेडिट साइड में, जैसे आपकी सैलरी आती है ना तो क्रेडिट साइड में लिख आती है ना, मतलब किसी की भी अगर सैलरी आती है तो क्रेडिट का बिल वो आता है मैसेज, और जब पैसे कटते हैं एटीएम से पैसे निकालते हैं तो डेबिट का मैसेज आता है। तो ऐसे समझो कि आपने अगर पैसा आया है आपका तो क्रेडिट साइड यानी एक्सपोर्ट करेंगे तो क्रेडिट साइड में आएगा, और अगर हमने इम्पोर्ट किया है तो वो डेबिट साइड में आएगा, ठीक है, डेबिट साइड में आएगा करंट अकाउंट के, और बैलेंस ऑफ ट्रेड के अगर और स्पष्ट स्पष्ट रूप से समझना है। अगला सवाल देखते हैं भाई, निम्न से सरकारी योजना ने बैंकों को प्राथमिक जमाओं में वृद्धि की। तो प्राथमिक जमा यानी प्राइमरी डिपॉजिट यानी इनिशियल डिपॉजिट्स, जैसे कि प्राथमिक जमा होती है, मान लो एक व्यक्ति आया उसने एक हज़ार रुपये बैंक में जमा कराए तो ये प्राथमिक जमा है। जब बैंक इस हज़ार रुपये पे लोन आगे देगा, मान लो एक अलग व्यक्ति को हज़ार रुपये लोन, नौ सौ रुपये लोन दे दिए, अब इसने भी बैंक में जमा कराए तो ये सेकेंडरी डिपॉजिट है, क्योंकि इसने बैंक का ही पैसा जो बैंक ने इसे उधार दिया था वही इसने बैंक में जमा कराया। लेकिन शुरुआत में जो फर्स्ट व्यक्ति आया था उसके पैसे को बोलते हैं प्राइमरी डिपॉजिट। तो जो शुरू के लोग अब जनधन योजना जो हुई, उसमें जो लोगों ने अपने घर में पैसा बचा के रख रखा था, उन्होंने भी बैंकों में पैसा जमा कराया, उन्होंने अकाउंट खुलवाए तो प्राइमरी डिपॉजिट बैंकों में बढ़ गया तो जनधन योजना के अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, क्या है? तो क्वेश्चन है हमारा कि दूसरी पंचवर्षीय योजना का भारतीय अर्थव्यवस्था के उदयन के लिए एक मील का पत्थर माना जाता है। हाँ बिल्कुल ठीक है, क्योंकि दूसरी पंचवर्षीय योजना पी सी महालनोबिस के जो हमारे सांख्यिकी थे, स्टेटिस्टिशियन थे, उन पर आधारित थी और उन्होंने इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ावा दिया था। उन्होंने इंडस्ट्रीज़ बेस को लगाने के लिए कहा था और उसका रीज़न ये दे रखा है कि ये महालनोबिस मॉडल पर आधारित है, जिसमें औद्योगिक विकास के लिए सार्वजनिक क्षेत्र पर, यानी पब्लिक सेक्टर, यानी गवर्नमेंट सेक्टर, यानी गवर्नमेंट कंपनीज़ को लगाने के लिए वो कहा था कि गवर्नमेंट कंपनीज़ का एक बेस बनाया जाए, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर तो इतना ही मोटिवेटेड था नहीं कि वो इतने बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट करता, तो इसलिए तो बिल्कुल दोनों स्टेटमेंट ठीक है और करेक्ट रीज़न है। तो आंसर हो गया ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अट्ठाईसवां। तो ये बोल रहा है कि इनमें से सही विकल्प चुने, यानी करेक्ट चुने। तो पढ़ते हैं एक बार कि ग्रामीण विकास की आरंभिक अवस्था में गैर संस्थागत स्रोत कृषि का साख का मुख्य स्रोत थे। तो देखो जो क्रेडिट मिलता है ना रूरल एरिया में, वो दो तरह से मिलता है। एक तो बोल, एक तो होता है संस्थागत, एक होता है गैर संस्थागत। एक होता है इंस्टीट्यूशनल, दूसरा होता है नॉन इंस्टीट्यूशनल। इंस्टीट्यूशनल का मतलब जैसे bank, cooperative banks, commercial banks, RRB, regional rural banks और लैंड डेवलपमेंट बैंक, ये सभी बैंकों से अगर यानी किसी संस्था से अगर लोन मिलेगा तो उसे बोलेंगे इंस्टीट्यूशनल सोर्स, यानी संस्थागत स्रोत। और अगर किसी संस्थागत स्रोत से ना मिले, जैसे कि लाला से लोन ले लिया, महाजन से ले लिया, बिग ट्रेडर से ले लिया, बड़े बड़े व्यापारी से ले लिया, तो ये हो गया नॉन गैर संस्थागत स्रोत, यानी non institutional source of credit. तो इंस्टीट्यूशनल सोर्स ऑफ क्रेडिट का फ़ायदा ये है कि आपको कम ब्याज दर पर लोन मिलेगा, कोई गलत कैलकुलेशन नहीं होगी, आपका एक्सप्लोइटेशन नहीं होगा, आपको प्रताड़ित नहीं किया जाएगा। जबकि ये जो लाला वगैरह से नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्स से क्रेडिट लेते हैं, इसमें एक तो हाई ब्याज दर होती है, मंथली ब्याज दर भी लगा देते हैं कई बार, कई बार कैलकुलेशन गलत कर देते हैं, कई बार किसानों का शोषण करते हैं, गरीब गरीब लोगों का शोषण करते हैं। तो ये है। तो आज़ादी के बाद जो है non institutional source of credit को कम कराया गया करा गया है कोशिश करके, और इंस्टीट्यूशनल सोर्स यानी जितने भी कमर्शियल बैंक, कोऑपरेटिव बैंक, इन सबको बढ़ाया गया है ताकि इनका किसानों का या गरीब लोगों का एक्सप्लोइटेशन घट सके रूरल एरिया में। तो ये है बिल्कुल कि ग्रामीण विकास की आरंभिक अवस्था में गैर संस्थागत स्रोत जो थे वो मुख्य स्रोत थे, और कृषि विपणन में केवल उत्पादन तथा पैकिंग शामिल होती है। तो एग्रीकल्चर मार्केटिंग जो होती है, जैसे कि एग्रीकल्चर मार्केटिंग होती है, उसमें जब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन होता है तो उसको ग्रेडिंग की जाती है, कैटेगराइजेशन की जाती है, स्टोरेज होता है, ट्रांसपोर्टेशन होता है, पैकिंग होता है, वो सब शामिल होता है, केवल उत्पादन पैकिंग नहीं होता। तीसरा पॉइंट है कि लघु साख समितियों का निर्माण का ग्रामीण बचतों के संग्रहण में महत्वपूर्ण भूमिका है। यानी इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, जो छोटी कम्युनिटी कोऑपरेटिव्स होती हैं उनका जो है इंग्लिश में पढ़ लेते हैं एक बार।
In the early stage of rural development the non institutional source of were major source of agriculture finance. Agriculture marketing only includes, ये मैंने बता दिया कि एग्रीकल्चर मार्केटिंग में काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, केवल प्रोडक्शन पैकेजिंग नहीं आता। माइक्रो क्रेडिट सोसाइटीज़ जो होती हैं उन्होंने important role mobilising rural saving में किया है। देखो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं ना, उन्हीं को बोलते हैं माइक्रो क्रेडिट सोसाइटीज़। ये क्या होता है, कुछ लोगों का ग्रुप होता है, आपस में अपनी छोटी छोटी सेविंग्स को मिला लेते हैं और एक किसी भी ज़रूरतमंद को लोन देते हैं, तो मोबिलाइज़ करते हैं अपनी छोटी छोटी सेविंग्स को। और जब इन्हें कोई कमर्शियल बैंक या कोई कोऑपरेटिव बैंक रिकॉग्नाइज़ कर देता है, उन्हें कम ब्याज दरों पर लोन देता है। तो इससे काफ़ी देश में जो गरीब लोग हैं, गरीब समूह हैं, उनको काफ़ी फ़ायदा मिला है। ये एक अच्छा टूल है, एक अच्छा तरीका है देश में गरीबों तक लोन पहुँचाने का, इंस्टीट्यूशनल सोर्स का। तो इसमें शायद मुझे लग रहा है कि इनकरेक्ट ढूंढना था, तो आंसर वैसे आंसर की मैं बी दे रखा है, तो वही हुआ। अगला क्वेश्चन देखो ज़रा एक बार कि मानव पूंजी निर्माण मानव में अधिक कुशलता, उत्पादकता के समावेश की प्रक्रिया है। कारण क्योंकि मानव पूंजी भौतिक पूंजी के बेहतर प्रयोग बनाती है। इंग्लिश में एक बार पढ़ते हैं इसको कि ह्यूमन कैपिटल जो है फॉर्मेशन से इंकलकेट होता है more skills and productivity in humans, क्योंकि ह्यूमन कैपिटल इनेबल्स करता है to have better utilization of physical capital. अब देखो इसके दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं, बट वार उसका रीज़न ये समझ, ये कुछ लिंक नहीं हो रहा। बाकी बात दोनों की ठीक है कि ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन जो होता है, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन का मतलब तो पता ही है कि जब किसी ह्यूमन, एक ह्यूमन है वो एक रिसोर्स है, मानव संसाधन बोलते हैं उसे, ह्यूमन रिसोर्स। जब उसे हम एजुकेशन देते हैं, हेल्थ देते हैं, स्किल देते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, तो ह्यूमन रिसोर्स से क्या बन जाता है, ह्यूमन कैपिटल। और इसी प्रक्रिया को बोलते हैं ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन। जब पिछले साल हमारे देश में अगर 2000 डॉक्टर इंजीनियर्स वगैरह थे, इस बार ढाई हज़ार हो गए, तो 2500 हो गए, तो 500 डॉक्टर इंजीनियर्स बढ़ गए। इसी को बोलेंगे हमारे देश में 500 यानी 500 जो ह्यूमन कैपिटल बढ़ गया है, फॉर्मेशन हो गया है। तो इससे क्या होता है, स्किल और प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, बिल्कुल ठीक है पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट बोल रही है कि ह्यूमन कैपिटल से क्या होता है, फिजिकल मशीनों का यानी फिजिकल कैपिटल यानी मशीनों का अच्छा यूज़ होता है, तो बिल्कुल ठीक है स्टेटमेंट, रीज़न उसका नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इनको मैच करना है, इंग्लिश वाले में से कर लेते हैं मैच, ठीक है। तो ये देखो थ्री डी अप्रोच जो है उसका क्या है, वो उसको मैच करना है। अच्छा ये क्या है, करेक्ट पेयर ढूंढना है, मैच नहीं करना, करेक्ट पेयर ढूंढना है। तो मनरेगा जो guaranteed wage employment to rural skilled, skilled के लिए नहीं है मनरेगा। थ्री डी अप्रोच में पॉलिटी क्लासिफिकेशन नहीं, सेन इंडेक्स एम्प्लॉयमेंट इंडेक्स नहीं, हेड काउंट रेशियो होती है for measuring number of poors, बिल्कुल जो पॉवर्टी से नीचे जितने भी लोग रहे, नंबर ऑफ पुअर्स रहे ना, उन्हें बोलते हैं हेड काउंट रेशियो। राशन थोड़ी बोलते हैं रेशियो। मिस प्रिंटिंग है, आंसर यही है डी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा केंद्रीय बैंक द्वारा साख नियंत्रण का एक गुणात्मक उपाय है? मैंने बताया था कि आरबीआई जो है मॉनेटरी पॉलिसी फॉलो करता है, जिसमें दो तरह के टूल्स होते हैं उसके, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव में आता है repo rate, reverse repo rate, bank rate, CRR, SLR, open market operation. Open market operation में बता दिया जब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को आरबीआई खुले बाजार में खरीदता और बेचता है। इन्फ्लेशन में क्या करेगा? बाय करेगा, है ना, नहीं सेल करेगा, और डिप्रेशन यानी मंदी में बाय करेगा, ठीक, सॉरी बाय उस उसमें सेल करेगा, हाँ मंदी में बाय करेगा, और इन्फ्लेशन है, महंगाई है, मनी सप्लाई कम करनी है तो उसे सेल करेगा, ठीक। और रेपो रेट का पता ही है, जब आरबीआई कमर्शियल बैंक को, आरबीआई ना कमर्शियल बैंक को लोन देता है, शॉर्ट टर्म लोन, तो जिस दर पे देता है, जिस रेट पर देता है, उसे बोलते हैं रेपो रेट। और जब कमर्शियल बैंक से लोन लेता है, यानी कमर्शियल बैंक अपना एक्स्ट्रा मनी आरबीआई को जब लोन पर देते हैं तो उसे बोलते हैं reverse repo rate, short term loan against government securities. किसी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के अगेंस्ट या उसके बदले ही मिलता है वो लोन। और जब तीसरा मैंने बोला बैंक रेट, बैंक रेट वो रेट होता है जिस पर आरबीआई कमर्शियल बैंक को लोन देता है, लेकिन लॉन्ग टर्म लोन, ठीक है। चौथा आपको पता ही है सीआरआर, जो मिनिमम अमाउंट होता है जो हर कमर्शियल बैंक को आरबीआई के पास रखवाना पड़ता है। जो पांचवा एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, वह मिनिमम अमाउंट जो हर कमर्शियल बैंक को अपने पास लिक्विड फॉर्म में रखना पड़ता है, यानी कैश के तरह फॉर्म में। छठा आपको पता है ओपन मार्केट ऑपरेशन। आरबीआई के जो क्वालिटेटिव टूल्स हैं उसमें एक पहला तो है मार्जिन रिक्वायरमेंट्स। मार्जिन रिक्वायरमेंट्स का मतलब होता है लोन और लोन के लिए रखी गई गिरवी जमानत। मान लो आपको सौ रुपये का लोन मिल रहा है, लेकिन उसके लिए बीस, एक सौ बीस रुपये की जमानत रखनी पड़ रही है, यानी कोलेटरल सिक्योरिटी, तो इसे बोलेंगे मार्जिन रिक्वायरमेंट। अब अगर आरबीआई बोले कि भाई अब सौ रुपये की चीज़ के लिए एक सौ चालीस रुपये रखवाने पड़ेंगे, तो लोन की डिमांड क्या होगी? कम हो जाएगी। लोन की डिमांड कम होगी तो अर्थव्यवस्था में मनी फ्लो, मनी सप्लाई कम होगी, मनी सप्लाई कम होगी, क्रेडिट क्रिएशन कम होगा, तो अर्थव्यवस्था में जो महंगाई यानी इन्फ्लेशन की समस्या है उसे सोल्व किया जा सकेगा। और अर्थव्यवस्था में अगर डिप्रेशन है यानी पैसा बढ़ाने की आवश्यकता है, लोगों पर पैसा कम है, मनी सप्लाई बढ़ाने की ज़रूरत है, तो आरबीआई क्या कहेगा, भाई अब सौ रुपये के लोन के लिए आप एक सौ पाँच रुपये की सिक्योरिटी रखो बस, यानी अब मार्जिन रिक्वायरमेंट को कम कर दिया। जब मार्जिन रिक्वायरमेंट को कम करे लोन डिमांड बढ़ जाएगी, लोन डिमांड बढ़ेगी तो मनी फ्लो, क्रेडिट फ्लो ये सब बढ़ जाएगा, अर्थव्यवस्था डिप्रेशन की समस्या को हल किया जा सकेगा। इसी तरह मार्जिन रिक्वायरमेंट की जगह एक क्रेडिट राशनिंग है। क्रेडिट राशनिंग का मतलब होता है जो डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए जो कोटा लिखा रखा गया है उस कोटे को, तो उस कोटे को बढ़ा देते हैं जब अर्थव्यवस्था में डिप्रेशन होता है, रिसेशन होता है, और जब इन्फ्लेशन होता है उस कोटा को घटा देते हैं। इसके बाद तीसरा है क्वालिटेटिव टूल में मोरल सुएशन, जब आरबीआई को इन्फ्लेशन कम करना होता है या डिप्रेशन को ठीक करना होता है, इन दोनों समस्याओं को संभालने के लिए जो कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं उन्हें मोरली परसुएड करना पड़ता है कि भाई आप हमारी बात मानो, जब हम आपसे बोल रहे हैं तो ये करो, क्योंकि कई कमर्शियल बैंक्स नहीं सुनते या कोऑपरेटिव बैंक या कुछ भी। और इसके अलावा होता है एक डायरेक्ट एक्शन, जब आरबीआई के बार बार कहने पर भी कोई बैंक नहीं मानता, जब आरबीआई को अगर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है या फिर रिसेशन को कंट्रोल करना है, रिसेशन से निकलना है बाहर, रिकवर करना है, और कोई बैंक आरबीआई के नहीं मान रहा, तो डायरेक्ट एक्शन के तहत उसका लाइसेंस वगैरह कुछ भी रद्द कर देता है आरबीआई। तो ये क्वालिटेटिव टूल्स हैं। अब देखते हैं इसमें क्या लिखे हुए हैं। तो खुले बाजार की क्रिया ये क्वांटिटेटिव टूल है, नगद आरक्षित यानी सीआरआर ये भी क्वांटिटेटिव टूल है, बैंक रेट भी सीआरआर ये भी क्वांटिटेटिव टूल है, जबकि सीमांत आवश्यकता यानी मार्जिन रिक्वायरमेंट ये होता है हमारा क्वालिटेटिव टूल। अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू कि व्यक्ति गणना अनुपात यानी हेड काउंट रेशियो का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो ये पॉवर्टी के लिए किया जाता है, इसका बत्तीस का सी पॉवर्टी के लिए किया जाता है। इसमें ऑप्शन नहीं दे रखा है literacy rate, illiteracy, enrolment, none of the above. तो पॉवर्टी के लिए किया जाता है, तो आंसर है नन ऑफ the above. अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं ज़रा। ब्रिटिश काल में भारत का व्यापार अधिक था क्योंकि निर्यातों का मूल्य आयातों के से अधिक था। बिल्कुल ठीक है, एक्सपोर्ट जब ज़्यादा होंगे आयात से, इम्पोर्ट से, तो उसे बोलते हैं सरप्लस, हिंदी में अधिशेष। और सेकंड स्टेटमेंट रखिए, ब्रिटिश उद्योगों के लिए बहुत अधिक कच्चा माल ब्रिटेन को निर्यात किया गया था, जाता था। बिल्कुल ठीक है कि निर्यात ज़्यादा तो थे, लेकिन निर्यात काय के ज़्यादा थे, कच्चे माल के ज़्यादा थे। एक्सपोर्ट्स जो थे हमारे वो गुड्स एंड फाइनल गुड्स के नहीं थे, वो कच्चे माल रॉ मटेरियल ज़्यादा हम एक्सपोर्ट कर रहे थे। इंग्लिश में भी देख लो एक बार, during British rule India has trade surplus as the value of export greater than imports. Reason for British industries heavy amount of raw material was exported to Britain. बिल्कुल ठीक है, ए आंसर होगा, दोनों स्टेटमेंट ट्रू है और आर उसका रीज़न है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि नाबार्ड जो है वो ग्रामीण साख की शीर्ष संस्था है। ठीक है, ग्रामीण रूरल एरिया में जितना भी क्रेडिट संस्था है हैं और क्रेडिट को कंट्रोल किया जाता है, उसका जो कंट्रोल करता है वो नाबार्ड है। 1982 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ। आंसर दे रीज़न स्टेटमेंट टू दे रखी है कि वाणिज्य बैंक यानी कमर्शियल बैंक मूल रूप से मूल रूप से किसानों को उपभोग की आवश्यकता के लिए ऋण देते हैं। नहीं, जो कमर्शियल बैंक होते हैं वो इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए, प्रोडक्शन एक्टिविटी के लिए देते हैं, शादी ब्याह या त्यौहार मनाने के लिए नहीं देते। इसी को बोलते हैं कंजम्पशन के लिए, है ना। कंजम्पशन इंग्लिश में देखो एक बार, नाबार्ड जो है वो एपेक्स इंस्टीट्यूशन है रूरल क्रेडिट का, बिल्कुल ठीक। Commercial banks mainly lends money for consumption, नहीं, वो प्रोडक्शन ही एक्टिविटी के लिए देते हैं। स्टेटमेंट वन ट्रू है, टू सेकंड फॉल्स है, सी। अगला क्वेश्चन है कि ये साख सृजन उच्च शक्ति मुद्रा और आरक्षित अनुपात पर आधारित होता है, तो बिल्कुल ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट, साख सृजन वैधानिक आरक्षित अनुपात से प्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक रूप से संबंधित है। अब देखो हिंदी मीडियम वालों ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि हिंदी मीडियम में वीडियो बनाओ, लेकिन इसमें काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाते हैं कुछ वर्ड, मतलब मुझे तो समझ आ जाएंगे, आपको नहीं आएंगे। फिर भी इंग्लिश में अब पढ़ के बता देते हैं एक बार। क्रेडिट क्रिएशन जो है based on high powered money and reserves requirements. तो देखो क्रेडिट क्रिएशन डिपेंड तो करता है हाई पावर्ड मनी पे कि कितनी मनी है टोटल, एम वन कितना है, मनी सप्लाई कितनी है मतलब करेंसी कितनी है, डिमांड डिपॉजिट्स वगैरह। और रिजर्व रिक्वायरमेंट कर रखी है। रिजर्व रिक्वायरमेंट का मतलब है सीआरआर और एसएलआर कितना है। अगर सीआरआर का मतलब जो आरबीआई के पास पैसा रखा गया है कमर्शियल आरबीआई कमर्शियल बैंक का, यानी किसी भी बैंक का, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी या कमर्शियल बैंक्स होते हैं, और एसएलआर मतलब उनके पास। मान लो आरबीआई ने कहा भाई दस परसेंट हमारे पास रख दो, पंद्रह परसेंट अपने पास रखो, तो पच्चीस परसेंट तो उनका रिजर्व ही हो गया। इसी को बोलते हैं एलआरआर यानी रिजर्व्स। अब अगर पच्चीस परसेंट ब्लॉक हो गया कमर्शियल बैंक का पैसा, तो वो लोन कितना दे सकते हैं? केवल सेवेंटी फाइव परसेंट। मान लो हज़ार रुपये उनके पास आए तो हज़ार में से उन्होंने ढाई सौ रुपये तो रिजर्व रख दिए, है ना, बाकी वो केवल सेवन फिफ्टी जो है लोन पे दे सकते हैं। अब इसी के आधारित वो क्रेडिट क्रिएशन करेंगे, यानी साख का निर्माण करेंगे, लोन का निर्माण करेंगे, और इसी से वो सर्कुलेट करते करते जो भी लोन देंगे, वो आपको मैंने फॉर्मूला बताई रखा है क्रेडिट क्रिएशन का कि one upon L R R होता है फॉर्मूला। ये इसको एल आर आर की जगह हम केवल आर आर भी बोल देते हैं, और one upon R R into primary deposit, यानी अगर वन ये आर आर जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट है, यानी पच्चीस परसेंट रोकना है पैसा, तो इंटू प्राइमरी डिपॉजिट अगर एक हज़ार रुपये आया तो पच्चीस चौक सौ इंटू हंड्रेड, तो ये कितना हो गया, ये चार चार हज़ार हो गया कि चार हज़ार रुपये। ये तो मतलब परसेंटेज लगानी, ये परसेंटेज है ना पच्चीस के साथ, इसको यहाँ हंड्रेड लगा दिया तो पच्चीस चौक सौ चालीस और ये चार हज़ार आ गया, यानी एक हज़ार के बदले चार हज़ार रुपये का क्रेडिट क्रिएशन कर सकते हैं कमर्शियल बैंक। तो मैंने पिछली वीडियोज़ में बता रखा है क्रेडिट क्रिएशन वाली वीडियो में भी, तो ये वीडियो बहुत बड़ी हो रही है क्योंकि मैं हर चीज़ एक्सप्लेन करते हुए चल रहा हूँ। अब यहाँ तक अगर आप पहुँचोगे तो देखते हैं क्या होता है। तो इसमें क्या स्टेटमेंट देखें, credit creation is based on requirements, ठीक है, बिल्कुल रिजर्व रिक्वायरमेंट्स। दूसरा बोल रखा है कि credit creation is directly proportional to the legal, नहीं डायरेक्टली नहीं है, इन्वर्सली है। कैसे देखो, क्रेडिट क्रिएशन का फॉर्मूला मैंने बताया one upon L R R या सी आर आर भी बोल देते हैं इसे, अपॉन इंटू प्राइमरी डिपॉजिट, ठीक। अब अगर ये मैं पिछली बार पच्चीस परसेंट लिया था ना, इस बार लेते हैं बीस परसेंट। अगर बीस परसेंट है रिजर्व रिक्वायरमेंट और एक हज़ार रुपये का प्राइमरी डिपॉजिट है, तो upon one twenty into percentage के लिए हंड्रेड लगा दिया इंटू एक हज़ार, तो बीस कितना हो गया, बीस पंजे सौ पाँच हज़ार। अब आपने देखा कि अगर पच्चीस परसेंट रख रहे थे रिजर्व रिक्वायरमेंट्स तो क्रेडिट क्रिएशन टोटल साख का निर्माण होता चार हज़ार, और अगर ये बीस परसेंट रख रहे हैं यानी अब कम रख रहे हैं, अगर अगर रिजर्व जो है कम रख रहे हैं तो लोन ज़्यादा निर्माण हो रहा है चार हज़ार से पाँच हज़ार। तो आपने देखा कि जैसे जैसे हम रिजर्व रिक्वायरमेंट्स को बढ़ा रहे हैं, वो घटा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं, तो हमारा क्रेडिट क्रिएशन क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो दोनों में इन्वर्स रिलेशनशिप है, डायरेक्ट नहीं है, इन्वर्स रिलेशनशिप है, उल्टा रिलेशनशिप है। आप रिजर्व रिक्वायरमेंट्स को बढ़ा दोगे तो क्रेडिट क्रिएशन कम हो जाएगा, और आप अगर रिजर्व रिक्वायरमेंट्स को घटा दोगे तो क्रेडिट क्रिएशन बढ़ जाएगा।
जबकि अगर प्राइमरी डिपॉजिट है वो जितना बढ़ेगा उतना क्रेडिट क्रिएशन बढ़ेगा। तो क्योंकि अगर एक हज़ार रुपये होंगे प्राइमरी डिपॉजिट तो क्रेडिट क्रिएशन जितना भी मान लो पाँच हज़ार आ रहा है, दो हज़ार होंगे तो दस हज़ार हो जाएगा, तो ये बढ़ता चला जाएगा प्राइमरी डिपॉजिट से डायरेक्टली रिलेशनशिप में। तो दोनों स्टेटमेंट, ये पहली स्टेटमेंट ट्रू, सेकंड फॉल्स। छत्तीस क्वेश्चन पे देखते हैं कि कालानुक्रम में लगाओ दूसरी पंचवर्षीय महाविजय बैंकों का राष्ट्रीयकरण और कृषि आयातों प्रतिबंध उन्मूलन। तो भाई देखो दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956, ये 1921 और ये 19 बैंकों का राष्ट्रीयकरण 1969 में हुआ था पहला, चौदह बैंक राष्ट्रीयकरण हुआ था। और कृषि आयातों का प्रतिबंध, ये आप कमेंट में बताना देख के, ठीक है। वैसे इसका आंसर है D, third first second four, ये डी आंसर है, ये लास्ट में आएगा सबसे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो कि व्यापार शेष जो है भुगतान शेष का एक भाग है, बिल्कुल ठीक है। भुगतान शेष व्यापार शेष की तुलना में एक अब वृहत अवधारणा है। इंग्लिश में देखो एक बार कि balance of trade is a part of balance of payment, balance of trade is a part of balance of payment, बिल्कुल ठीक। Balance of payment is a broader concept than balance of trade, both statements are true, but are उसका रीज़न नहीं है तो बी आंसर हो गया। सॉरी are उसका रीज़न है, आप देखो एक बार कि बैलेंस ऑफ इसका पार्ट है क्योंकि ये इसका ब्रॉडर है, बिल्कुल ठीक, ए आंसर। अगला क्वेश्चन देखो कि भाई नोट और सिक्के जो है कौन जारी द्वारा जारी किए जाते हैं, मतलब इंग्लिश में देख लेते हैं एक बार। Notes and coins are issued by issued by government of India and अच्छा नोट्स एंड कॉइन्स तो सेंट्रल बैंक, तो फर्स्ट और थर्ड, क्योंकि जो सारे नोट्स हैं वो तो आरबीआई यानी सेंट्रल बैंक इशू करता है, एक रुपये का नोट और बाकी कॉइन्स जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फाइनेंस में इशू करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि ग्रामीण बैंक जो होते हैं, रूरल बैंक्स जो होते हैं, ग्रामीण बचतों को जुटाने में पूर्ण रूप से सक्षम नहीं है, ग्रामीण लोगों के पास पर्याप्त संख्या में बैंक खाते नहीं हैं। इंग्लिश में एक बार देखते हैं कि रूरल बैंक्स जो है are not able to mobilise the rural savings because rural people are not having sufficient number of bank accounts. बिल्कुल ठीक है, एक तो रूरल बैंक जो है वो पूरा प्रचुर मात्रा में नहीं है, हर जगह पर नहीं है, और जो रूरल एरिया के लोग हैं उनके खाते भी नहीं है ताकि वो पैसा जमा कराए, उनकी सेविंग्स को मोबिलाइज़ करके इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए लोन दिया जा सके, मतलब उसे मोबिलाइज़ किया जा सके। तो दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं और आंसर भी ठीक, रीज़न भी ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किसान आरंभिक निवेश, बीज, उर्वरक, यंत्र और अन्य पारिवारिक व्यय के लिए विभिन्न स्रोतों से ऋण लेते हैं। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि बुआई तथा आय सृजन के बीच बहुत कम समय अंतराल होता है, बहुत ज़्यादा अंतराल होता है, इसलिए तो ये ट्रू है, ये फॉल्स है, ठीक है। इंग्लिश वाले एक बार इसे पढ़ लेना चाहो तो। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं एक बार कि यूपीआई व अन्य पटलों का प्रयोग डिजिटल भुगतान में दिन प्रतिदिन प्रतिदिन बढ़ रहा है क्योंकि ये लेन देन सुरक्षित और सुविधाजनक वास्तविक समय में होते हैं। इंग्लिश में कि जो डिजिटल पेमेंट्स है through UPI and other modes are increasing day by day because these are transactions are real time, safe and convenient. ये आंसर हो गया, दोनों ट्रू हैं और are is the reason. अगला क्वेश्चन देखते हैं जी फोर्टी टू, निर्धन व्यक्तियों के पास कम संपत्ति होती है तथा कच्चे घरों में रहते हैं, क्यों? सेकेंड स्टेटमेंट, ग्रामीण क्षेत्र में बहुत से लोग निर्धन भूमिहीन होते हैं। हाँ तो ये बिल्कुल ठीक है कि जो गरीब लोग हैं, जो लैंडलेस लेबर है गाँव में, वो ज़्यादातर पुअर होते हैं। तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं। इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, एक बार देख लो। The poor people possess few assets and reside in kacha hutments और in rural areas many them many of them are landless. बिल्कुल ठीक है, दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, ए आंसर। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी थ्री, कुमारी संजना ने अपनी विनिर्माण यानी मैन्युफैक्चरिंग इकाई के कर्मचारियों के लिए स्वास्थ्य जागरूकता कार्यक्रम आरंभ किया तथा स्वास्थ्य के लिए सामाजिक जागरूकता भी शामिल थी। इनमें से कौन सा कौन सा उद्देश्य कर रही है? मानव विकास कर रही है, मानव निर्माण कर रही है, लेकिन निर्माण कर अपने कर्मचारियों की उत्पादकता में वृद्धि कर रही है। इंग्लिश वाले देखो एक बार कि Miss Sanjana has started a health awareness program for the workers of a manufacturing unit which include social awareness about the benefits of health, which of the following is not an objective. क्या ऑब्जेक्टिव नहीं है? तो क्या ह्यूमन डेवलप नहीं कर रही, क्या ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन नहीं कर रही, क्या जेंडर बाइज नहीं कर रही, क्या इंक्रीज प्रोडक्टिव नहीं कर रही? तो ये भी कर रही है, ये भी कर रही है, ये भी कर रही है, ये नहीं कर रही, तो आंसर हो गया सी। हाँ, ये देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कि मान लीजिए वस्तुओं का निर्यात है आठ हज़ार और वस्तुओं का आयात है दस हज़ार, तो अदृश्य मदों का शुद्ध निर्यात दो हज़ार, शुद्ध एक पक्षीय हस्तांतरण पाँच हज़ार। अब बताइए भुगतान शेष का चालू खाते में क्या होगा? मतलब इंग्लिश वाले भी देख लो पहले। वैल्यू एक्सपोर्ट आठ हज़ार गुड्स की, इंपोर्ट है दस हज़ार गुड्स की, और नेट एक्सपोर्ट है इनविजिबल यानी सर्विसेज की दो, दो हज़ार, और नेट यूनिलेटरल ट्रांसफ़र ये है, यूनिलेटरल ट्रांसफ़र से फाइव थाउजेंड। अब देखो भाई करंट अकाउंट जो होता है ना, इधर देख लो, यहाँ पर जो करंट अकाउंट निकालते हैं वो ऐसे निकालते हैं, export of goods minus import of goods, ये ब्रैकेट में कर लो, या फिर पूरा बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट निकाल रहे हैं, plus export of services minus import of services plus unilateral receipt minus unilateral payment, यानी कितनी रिसीट हुई कितनी पेमेंट हुई, इसमें माइनस कर दो। अब देखो एक्सपोर्ट जो दे रखी है आपको आठ हज़ार दे रखी थी शायद, माइनस गुड्स के, और दस हज़ार दे रखे थे गुड्स के आयात शायद, अब मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है, ठीक है। और प्लस आपको एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट दो हज़ार रुपये दे रखा था, ये शुद्ध निर्यात दे रखा था दो हज़ार, और यूनिलेटरल रिसीट्स जो दे रखी थी अब देखनी पड़ेंगी, ये दे रखा है यूनिलेटरल रिसीट्स माइनस पेमेंट्स, ये टोटल दे रखा है आपको पॉजिटिव में पाँच हज़ार, यानी रिसीट्स ज़्यादा हुई हैं पेमेंट से पाँच हज़ार, ठीक है।
ये बैलेंस दे रखा है इसका, और ये भी नेट एक्सपोर्ट दे रखा था ना सर्विसेज का, तो ये दो हज़ार दे रखा था। अभी आठ हज़ार में से दस हज़ार गए तो माइनस दो हज़ार, यानी नेगेटिव में आया है, है ना, प्लस दो हज़ार, तो दो हज़ार से दो हज़ार कट गया, प्लस पाँच हज़ार बचा, तो बैलेंस ऑफ करेंट अकाउंट क्या आया, पाँच हज़ार। ये सरप्लस आया, पॉजिटिव है ना तो सरप्लस में आया, यानी हमारे ज़्यादा है एक्सपोर्ट गुड्स वगैरह का मिला के ये सब हमारा सरप्लस में आया। तो अब देखो आंसर, आंसर आ गया हमारा सरप्लस यानी अधिशेष। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई कि निर्धनता व्यवस्था जिसमें एक व्यक्ति अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं को पूरा करने, पूरा कर पाते नहीं, फॉल्स, कर नहीं कर पाते। स्टेटमेंट ऑफ निर्धनता दो प्रकार की होती है, सापेक्ष और निरपेक्ष, यानी एब्सोल्यूट और रिलेटिव। इंग्लिश में देखो भाई, poverty is a situation in which a person is not able होना चाहिए था, फॉल्स हो गई। और दूसरा there are two types of relative and absolute, बिल्कुल ठीक है, रिलेटिव एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट पॉवर्टी होती है जिसमें मान लो दो हज़ार रुपये से कम कमाने वाला गरीब है, मान लेते हैं दो हज़ार पॉवर्टी लाइन है, और पॉवर्टी लाइन से नीचे अगर वो रह रहा है, यानी वो मिनिमम नीड्स यानी न्यूनतम आवश्यकता को पूरा नहीं कर पा रहा, शिक्षा, शिक्षा अपना रोटी कपड़ा मकान, शिक्षा स्वास्थ्य। और अगर जैसे मान लो अगर वो दो हज़ार कमा रहा है, मान लो पच्चीस सौ रुपये कमा रहा है, और सोसाइटी में जितने भी लोग रह रहे हैं वो दस दस हज़ार रुपये कमा रहे हैं, तो वैसे तो वो गरीब नहीं है, वो एब्सोल्यूट पुअर नहीं है, बट वो रिलेटिवली तो पुअर है, है ना, तुलनात्मक रूप से रिलेटिवली तो पुअर है, तो रिलेटिव पुअर्टी वो होती है। ठीक है, जब हम रिलेटिवली कंपेयर करते हैं, ठीक है, डिफरेंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि जब विदेशी विनिमय का अंतर प्रवाह बाह्य प्रवाह एक समान होते है तो भुगतान शेष संतुलन में होता है, बिल्कुल ठीक है। पूंजी खाता शेष तथा चालू खाता शेष का योग शून्य होगा। एक बार इंग्लिश में भी पढ़ लो कि when inflow and outflow of foreign exchange is equal to the each other then BOP will be balanced, the sum of capital account balance and current account balance will be zero. तो देखो पहली स्टेटमेंट तो ट्रू है कि इनफ्लो एंड आउटफ्लो अगर बराबर होंगे तो बैलेंस में बैलेंस होगा, और रीज़न दे रखा है कि क्योंकि सम ऑफ कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट का बैलेंस ज़ीरो होगा, बिल्कुल ठीक है आंसर। ठीक है, मतलब दोनों की रिसिप्ट्स एंड पेमेंट्स क्या है ना, दोनों साइड की इक्वल होंगी। अगला क्वेश्चन देख लो हिंदी वाले, इनमें से क्या सदन सही कदम देखो, स्वतंत्रता के समय भारत में विविध औद्योगिक आधारता नहीं, विदेशी व्यापार ब्रिटिश एकाधिकार से भारतीय निर्यातकों को लाभ हुआ, लाभ हुआ, बिल्कुल गलत। औद्योगिकरण पर सार्वजनिक क्षेत्र तथा अत्यधिक व्यय ने औद्योगिक आधार विविध किया और ब्रिटिश के द्वारा अपनाई गई व्यापार नीति का प्रतिनिधित्व को प्रतिबंधित व्यापार नीति कहते हैं। अब इंग्लिश वाले भी पढ़ो एक बार। करेक्ट ढूंढना है। India was having a diversified industrial base at the time of independence, नहीं। The monopoly of British over the foreign trade benefited the Indian exporter, नहीं। In high expenditure by the public sector on the industrialization diversify the industrial base, high expenditure by public sector on the industrialization diversified industrial base, और trade policy at British is known as restrictive trade policy. तो इनमें से देखो दो आंसर लगभग लगभग सही से हैं। एक तो ये वाला ट्रेड पॉलिसी जो, अ, ब्रिटिशर्स ने अपनाई थी उसे रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड पॉलिसी बोलते थे, रिस्ट्रिक्टिव या डिस्क्रिमिनेटरी।
डिस्क्रिमिनेटरी क्यों? क्योंकि वो डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव करते थे, अपनी वस्तुओं पर तो टैक्स नहीं लगाते थे, लेकिन हमारी वस्तुओं पर टैक्स लगाते थे, एक्सपोर्ट ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी सब लगाते थे, जिसकी वजह से हमारी जो हैंडीक्राफ्ट्स इंडस्ट्री थी वो तबाह हो गई और मोन इंडस्ट्री कभी पनप नहीं सकी ब्रिटिशर्स के टाइम पर। और ये तीसरा टाइम जो है ना, इंडस्ट्रियल बेस को डाइवर्सिफाई डाइवर्सिफाई नहीं हुआ था हमारा पब्लिक सेक्टर से, हाँ एक इंडस्ट्रियल बेस तो बना था थोड़ा बहुत। तो आंसर उसका डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि इनमें क्या करना है, मिलाना है। तो शिक्षा का आधार, ये शिक्षा का अधिकार 2009 में, और नौकरी के दौरान प्रशिक्षण मिला तो मानव पूंजी निर्माण। तो भौतिक पूंजी क्या होती है, स्पर्श योग्य, हाँ यानी देख सकते हैं, छू सकते हैं, फिजिकल कैपिटल यानी मशीन को। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो है ग्रामीण बालिका के लिए होता है, इसको इंग्लिश में भी मैच कर लेते हैं भैया। Right to education 2009, physical capital tangible होती है, ह्यूमन कैपिटल इंटेंजिबल होती है। ऑन जॉब ट्रेनिंग जो होती है उससे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन होता है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो फॉर रूरल चाइल्ड, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब वीडियो बहुत बड़ी हो गई है तो बाकी की जो है पार्ट टू बना देंगे इसका सैम्पल पेपर का, ठीक है। यहाँ तक देख लिए तो शुक्रिया, और अगर कोई डाउट पूछना है तो कमेंट कर देना।